सबको जय मसीह की। मैं जतिन बब्बर और आप देख रहे हैं Masih Pariwar Channel. जैसे कि आप सब जानते हैं कि मैं इस चैनल पे प्रभु के अलग-अलग दासों की वीडियोस डालता हूं, तो अगर आपको हमारा चैनल अच्छा लगता है तो आप इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आप प्रभु के वचन को सुन सके। वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जिन लोगों तक वचन नहीं पहुंचा है उन तक भी वचन पहुंच सके। सबको जय मसीह की। एक बार मैं आपसे दोबारा कहूँगा कि इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय मसीह की।
अगर हम रोमियो की किताब पंद्रह अध्याय उसकी तेरह और उन्नीस आयत तक पढ़ें, रोमियो की किताब नोट करें, पंद्रह अध्याय उसकी तेरह और उन्नीस आयत में लिखा है, कहते पौलुस कहता है जब मैं तुम्हारे पास आया तो शब्दों या ज्ञान की उत्तमता के साथ नहीं आया। मैं शब्दों के द्वारा नहीं, ऐसे बाइबल का ज्ञान रट के नहीं आया, स्टडी करके नहीं आया कोई, मैं तुम्हारे बीच में आया, मैंने कहना कहता मैंने ठान लिया तुम्हारे बीच यीशु मसीह को छोड़ और किसी बात को ना जानूं। सीक्रेट क्या था Holy Spirit के आने का? कहता मैं तुम्हारे बीच यीशु मसीह को छोड़ और किसी बात को ना जानूं। जब आपके प्रचार में यीशु मसीह को महिमा मिलती है, Holy Spirit की बातें होती है, इधर उधर की बात, एक दूसरे के विरोध में प्रचार की बातें नहीं होती। आपके प्रचार में और किसी को सुसमाचार सुनाने के, कई बार लोग सुसमाचार सुनाते हैं, अपनी गवाही देंगे, मेरे जिन्हें प्रभु ने ये किया, वो किया, ये किया, ये किया, ये किया। यीशु मसीह के जी उठने का प्रचार करना, यीशु के स्वभाव के बारे में, यीशु के चरित्र के जैसा यीशु प्रभु का स्वभाव है वैसा ही तुम्हारा स्वभाव हो। वो स्वभाव के विषय में, करेक्टर चरित्र के विषय में ध्यान देता था। और इसीलिए कहता मेरे वचन और प्रचार में ज्ञान की लुभाने वाली बातें नहीं थी, परंतु आत्मा और सामर्थ का प्रमाण था। कहता आत्मा थी, पवित्र आत्मा था उस वचन में और सामर्थ थी। कई लोग वचन है उनके पास पर आत्मा नहीं है उनके साथ। अकेला वचन काम नहीं करेगा, अकेला Holy Spirit काम नहीं करेगा। वचन बोलेंगे तो Holy Spirit काम करेगा। वचन केवल वचन बोलने से काम नहीं करेगा। Holy Spirit अगर आपके साथ है, आपके अंदर है, आपने उसे आदर दिया हुआ है, तो ही वो काम करेगा। नहीं तो जितना मर्जी आप बोले मेरी बीमारी जा, मेरे घर के हालात बदल, नहीं बदलेगा। अगर वो आपके साथ प्रभाव के साथ है तो ही वो काम करेगा पवित्र आत्मा। नहीं तो चाहे आप जितने मर्जी बोलो उसके कोड़े खाने से मैं चंगा हो चुका हूं, चंगा हो चुका हूं, चंगा हो चुका हूं, कुछ नहीं हो रहा है। आज तक हुआ कुछ? कितनी बार बोला आपने उसके कोड़े खाने से मैं चंगा हो चुका हूं, क्या हो गए आप चंगे? जो दो तीन सालों से बीमार है, क्यों नहीं हुए? क्योंकि Holy Spirit अगर आपके साथ है, आप फिर आप बोलेंगे पवित्र आत्मा के साथ आपका संबंध है, रिश्ता है। दो तीन महीने पवित्रता में खड़े हैं, पवित्र साथ आत्मा को शोकित नहीं किया, नाराज नहीं किया, आपके अंदर वो ठहरा हुआ है, फिर बोलेंगे आप, फिर आपको बार बार बोले नहीं, एक बार बोलेंगे, एक दिन मैंने चर्च में कोई लंबी प्रेयर नहीं की, लॉन्ग प्रेयर नहीं की। मैंने कहा हाथों को उठाओ, एक वचन मेरे पीछे बोलो, उसके बाद चेक करो। क्यों? क्योंकि पहले बहुत वर्शिप की गई थी, बहुत पश्चाताप किया गया था, बहुत आराधना की गई थी, Holy Spirit उतर आया था उस पंडाल में। मुझे पता है वो उतर आया है, वो खुश है, वो प्रसन्न है, मैंने महसूस किया। तो मेरे अंदर वर्ड आया, अब तुझे जोर लाने की जरूरत नहीं है, केवल एक ही शब्द काफी है। और मैंने जो वचन मुझे परमेश्वर की ओर से मिला प्रभावशाली, मैंने लोगों को बोला, मैंने कहा बोलो यीशु के कोड़े खाने से हम चंगे हो चुके हैं। और मैंने कहा चेक करो। लोग ये क्या हुआ? कुछ नए लोग आए थे, कहते लोग गवाहियाँ आनी शुरू की, कहते ये क्या, लोग हैरान ऐसे देख रहे थे, ये क्या, एक शब्द बोलने से इतने लोग ठीक हो गए, कोई लेहन नहीं किया, कोई लंबी लंबी प्रार्थना नहीं की, कोई पर्सनल प्रेयर नहीं की एक एक जन पर, ये क्या हुआ? क्योंकि उस समय परमेश्वर की भारी प्रेजेंस थी, भारी हजूरी थी, पवित्र आत्मा वहां पर मौजूद था। यही चीज मैं आपको समझाना चाहता हूं। आपको जोर नहीं लगाना पड़ेगा, आपकी लाइफ में संघर्ष नहीं करना पड़ेगा, फाइट नहीं करनी पड़ेगी आपको। अगर Holy Spirit आपके साथ है, तुरंत काम होंगे, अद्भुत काम होंगे, तुरंत शैतान जाएगा आपके जीवन से। हालेलुया। तो आपने इन वचनों को जो मैंने दिए पर्सनली पढ़ना है, बाद में रात को पढ़ो, अगले दिन पढ़ो, इन पर मनन करो, खुद पढ़ो और सामर्थ्य को रिसीव करो। अगला वचन नोट करो, पहला कुरिन्थियों उसका दो अध्याय उसकी चार आयत। हालेलुया। पहला कुरिन्थियों उसका दो अध्याय उसकी चार आयत, वहां पर लिखा है, तो वहां पर भी लिखा है, कहता है मेरे, कहता है वचन में आत्मा की, कहता है मेरे वचन में आत्मा और सामर्थ की ताकत। अगर हम इसे पढ़ें, पहला कुरिन्थियों दो अध्याय उसकी चार आयत को, पहला कुरिन्थियों उसका दो अध्याय उसकी चार आयत को अगर हम पढ़ते हैं, यहां पर लिखा है और मेरा वचन, ठीक है, यहां पर जो वचन मैं आपको दे चुका हूं कि पौलुस ने कहा मेरे वचन में ज्ञान की लुभाने वाली बात नहीं, आत्मा और सामर्थ का परिणाम था। क्यों? इसलिए कि तुम्हारा विश्वास मनुष्यों के ज्ञान पर नहीं परंतु परमेश्वर की सामर्थ पर निर्भर हो। आपका विश्वास ज्ञान पर नहीं होना चाहिए कि मैं बाइबल के हीलिंग के पचास वचन याद कर लूं तो मैं हील हो जाऊंगा। इंपॉर्टेंट है। कई वक्त मैंने लोगों को वर्ड दिया, मैंने कहा आपको, कई बार लो-, लोग ऑफिस में मेरे पास आते हैं, पास्टर जी मुझे हीलिंग चाहिए। मैंने कहा बाइबल में कितने हीलिंग के वचन याद हैं? हालेलुया। उनको समझ लग जाए, यार सचमुच ये बात तो सोचने वाली है। पास्टर जी मुझे दुष्ट आत्मा तंग कर रहा है। मैंने कहा ठीक है, दुष्ट आत्मा से छुटकारे के मुझे दस वचन बोल, बोल के दिखाओ। पता नहीं। पास्टर जी मुझे आशीष चाहिए। मैंने कहा आशीष के पांच वचन बोल के दिखाओ। मुझे बेबी ब्लेसिंग चाहिए, बेबी ब्लेसिंग में आप किस कैसे वचनों के द्वारा प्रार्थना करेंगे मुझे बताओ। तो अगर आपके पास वचन नहीं है, क्योंकि लिखा है वो अपने वचन के अनुसार काम करता है, अपने नाम से ज्यादा, यीशु नाम सब नामों से ऊंचा है।
और वो अपने वचन को उसने नाम से भी ज्यादा आदर दिया है परमेश्वर के वचन को। और जब आप वचनों को बोलते हैं, अंगीकार करते हैं, मनन करते हैं, उनको घोषणाएं करते हैं अपने जीवन में, तो वो वचन काम करता है। हालेलुया। कहता है तुम्हारा विश्वास मनुष्यों के ज्ञान पर न निर्भर रहे। अकेला ज्ञान नहीं कि ठीक है, आप सोचेंगे प्रभु के दास ने कहा अगर हीलिंग चाहिए <coughs> तो हीलिंग के 10-20 वचन याद करो, ठीक है, आपने याद कर लिए, अच्छी बात है, कुछ हीलिंग हो भी सकती है आपकी, और आप उन वचनों को घोषणा करना शुरू कर दिया। पर यहां पर वचन कहता है इसलिए कि तुम्हारा विश्वास मनुष्यों के ज्ञान पर नहीं परंतु परमेश्वर की सामर्थ पर निर्भर हो। उस ज्ञान के साथ इंपॉर्टेंट है वचनों की नॉलेज, वचनों का ज्ञान, पर जब उसके साथ सामर्थ मिल जाए तो वो वचन काम करते हैं कि तुम्हारा विश्वास ज्ञान पर ही ना रहे, परमेश्वर की सामर्थ पर निर्भर रहे। सामर्थ कब आएगी? लिखा जब पवित्र आत्मा तुम पर आएगा तुम सामर्थ पाओगे। हालेलुया। जब पवित्र आत्मा तुम पर आएगा, उतर आएगा तुम पर, तुम्हारे साथ है, पर जब भर जाओगे तुम पवित्र आत्मा से, तुम शक्ति पाओगे और तुम गवाही को रिसीव करोगे अपने जीवन की। हालेलुया। और मेरे गवाह बन जाओगे तुम। हालेलुया। और पहला थिस्सलुनीकियों उसका एक अध्याय उसकी 5 आयत में लिखा है, पहला थिस्सलुनीकियों उसका एक अध्याय उसकी 5 आयत आपने बाद में पढ़ना है। यहां पर लिखे सुसमाचार शब्दों के द्वारा नहीं, आत्मा की सामर्थ्य के द्वारा होना चाहिए। इस वचन को आप पढ़ेंगे, आप समझेंगे इस वचन का यह अर्थ है कि आपका सुसमाचार जो आप प्रचार करते हैं लोगों को, शब्दों के द्वारा नहीं, सामर्थ्य के द्वारा होना चाहिए। कई बार आप किसी को सुसम, आप, आपको डर लगता है, मैं अपने घराने में वचन नहीं बता पाता हूं, मैं अपने दोस्तों को वचन शेयर नहीं कर पाता हूं, मैं किसी को वचन शेयर करता हूं मुझे डर लगता है, मुझे विश्वास नहीं आता, मुझे दलेरी नहीं आती। कई लोग कैसे कह-, कहते रहते हैं, प्रभु मेरा घराना बचाया जाए, मेरा घराना बचाया जाए, मेरा पूरा घराना प्रभु तुझे मानना शुरू कर दे। मैं उनसे पूछता हूं, कितने लोगों ने आपके द्वारा बपतिस्मा लिया? पास्टर जी मेरे लिए प्रे करना, मेरे, मेरे घराने के लोग, मेरा घराना बचाया जाए। मैंने कहा ठीक है, मैं जरूर प्रेयर करूंगा। एक चीज पूछना चाहता हूं कि आपने अब तक कितने लोगों को बपतिस्मा आपके द्वारा ले चुके हैं, कितने लोगों ने आपके द्वारा प्रभु को जान लिया है? बस नहीं, टाइम ही नहीं लगता वचन सुनाने दा, डर लगता जी, मैनू तो हजे की पता वचन दा। हालेलुया। मैं कैसे, मैं क्यों सुना सकता हूं वचन? हालेलुया। तो मतलब क्या है, जो आप दूसरों के जीवन में बोते हैं वो आप अपने जीवन में काटते हैं। आपके द्वारा जब दूसरे लोग उद्धार पाएंगे वचन के द्वारा, बपतिस्मा लेंगे, तो आपका खुद का घराना उद्धार पाएगा यीशु के नाम में। देखना, मैंने कहा यीशु के नाम, इसे यूज करके देखो, लोगों को वचन सुनाना शुरू करो, सुसमाचार देना शुरू करो, गुड न्यूज देना शुरू करो, यीशु के जी उठने का प्रचार करो, यीशु ही प्रभु है प्रचार करो। और जब वो विश्वास करेगा और बपतिस्मा लेगा तो जो आप दूसरों के जीवन में बोते हैं वह अपने जीवन में काटते हैं। आपके द्वारा दूसरों का उद्धार होगा।
तो आपका घराना भी उद्धार पाएगा यीशु के नाम में। हालेलुया। तो सुसमाचार कैसे होना चाहिए? सामर्थ के द्वारा। और लास्ट वचन जकरिया की किताब उसका चार अध्याय उसकी छह और सात आयत पूरा कंप्लीट कर देता है, श्योर कर देता है इस बात को कि आपकी प्रॉब्लम का हल Holy Spirit है, जिसके विषय में इतने वचन आपको दे चुका हूं। Holy Spirit ने देखो क्या क्या किया। पौलुस कहता है तूने मेरे द्वारा देखा कितने चिन्ह और चमत्कार हुए, कितने लंगड़े चले अंधे थे, कितने सामर्थ के काम हुए। कहता जे पवित्र आत्मा के द्वारा हुए मेरे जीवन में, पवित्र आत्मा की सामर्थ के द्वारा मैं जे कर पाया। कितना अपने पौलुस के द्वारा सेवकाई देखी, किसके द्वारा? पवित्र आत्मा की सामर्थ के द्वारा। मैं क्या बोल रहा हूं, आपकी प्रॉब्लम चाहे कुछ भी क्यों ना हो, आपको क्या चाहिए कुछ भी क्यों ना चाहिए हो, उसका हल एक ही है, Holy Spirit. फिर से बोले, मेरी प्रॉब्लम का हल Holy Spirit है, मेरी परिस्थिति का हल Holy Spirit है, मेरी बीमारी का हल, दुष्ट आत्मा छुटकारे का हल पवित्र आत्मा है। हालेलुया। तो इस आयत में जकरिया चार की छह और सात में लिखा है, ना तो बल से ना शक्ति से, जो कुछ भी होगा प्रभु ने कहा मेरी आत्मा से होगा। ना तो तेरे बल से कुछ होगा, ना तो तेरी शक्ति से होगा, ना तो तेरी प्लानिंग से होगा, ना तो तेरी योजना से कुछ होगा, जो कुछ होगा मेरी आत्मा से होगा। हालेलुया। मेरी आत्मा की ताकत से होगा, मेरी Holy Spirit से होगा, मेरी पवित्र आत्मा से होगा। कई लोग पता क्या करते हैं, अपना बल लगाते हैं। एक प्रभु के दास मेरे पास आए, सेवक प्रभु के मेरे पास आए, उन्होंने कहा पास्टर जी मैं लोन लेना चाहता हूं कि मैं चर्च के लिए एक प्लाट लूं, हम वहां पर बंदगी किया करें, मैं लोन लेकर लोन लेकर वो प्लाट लेना चाहता हूं। मैंने उसे देखा फाइनेंशियली वो इतना स्ट्रांग नहीं है और लोन लेकर प्लाट लेना चाहते हैं। मैंने उन्हें कहा आपने जितना समय आपने लोन लेने के लिए लगाना है, आप घूमेंगे बैंकों में घूमेंगे दो चार पांच दिन, मुझे पता है लोन के लिए कितना घूमना पड़ता है, दस ग्यारह हजार आप खर्च करेंगे कागजों पर, वो ही दस ग्यारह हजार आप आत्मिकता में बढ़ने में खर्च करें, कोई प्रेयर रूम ले ले किराए पर, कोई आप क्रूसड अटेंड करने चल जाए, और वो समय जो आपने बैंकों में घूमना लोगों के पीछे, वो समय आप परमेश्वर के साथ बिताएं, पवित्र आत्मा की स्पर्श को लेने के विषय में बिताएं, प्रभु पर भरोसा करें। मैंने कहा आप प्रेयर में बढ़ेंगे, पवित्र आत्मा की पवित्रता में बढ़ेंगे, उसे खोजेंगे, पवित्र आत्मा की सामर्थ शक्ति आपके ऊपर आएगी। जितनी आपके ऊपर पावर आएगी, शक्ति आएगी, जो प्रभु के दास भी मुझे देख रहे हैं, जब देखने वाले ध्यान से सुनना, आप प्रेयर में बढ़ो तो प्रेयर में बढ़ेंगे तो आपके जीवन में पवित्र आत्मा की सामर्थ बढ़ेगी, पावर बढ़ेगी, अभिषेक बढ़ेगा। नंबर दो, अगर आपकी चर्च में अभिषेक बढ़ेगा, सामर्थ बढ़ेगी, तो आपकी चर्च में चिन्ह और चमत्कार बढ़ेंगे। तीसरा नंबर, अगर आपकी चर्च में चिन्ह और चमत्कार बढ़ेंगे, वचन की सामर्थ, वचन के गहरे भेद आपके ऊपर जाहिर होंगे चमत्कारों के द्वारा, भेदों के द्वारा चमत्कार आपके जीवन में जाहिर होंगे। तो जब चमत्कार होंगे तो चर्च में क्या बढ़ेंगे? लोग बढ़ेंगे। और जब चर्च में लोग बढ़ेंगे तो क्या चर्च नहीं बनेगी? चर्च की जरूरतें भी लोग, क्योंकि ये सेवा प्रभु ने सबको दी है, तो जो चर्च की जमीन भी आएगी और चर्च भी बनेगी। पांचवा नंबर यही वाला वो आ गया ना, वो जमीन भी बढ़ेगी, चर्च में लोग भी बढ़ेंगे, चर्च भी आएगी। तो जब चर्च आएगी, जमीन की टेंशन खत्म होगी, एक अच्छी प्लेस मिलेगी, आप और रिलैक्स होंगे। छठवां नंबर, आप रिलैक्स होकर सेवा करेंगे। तो जब आप रिलैक्स होंगे तो आप और prayer में बढ़ पाएंगे। फिर से वही बात आ गई, आप और रिलैक्स हो गए, चर्च की जमीन अब बन गई, अब टेंशन का चिंता नहीं, लोन का चिंता नहीं, अब किस्तों की चिंता नहीं, सामर्थ्य के द्वारा लोग बढ़े, सब कुछ बढ़े, चर्च बनी। अब फिर से आप रिलैक्स होकर प्रभु में और बढ़ पाएंगे, फिर और सामर्थ्य बढ़ेगी, और लोग बढ़ेंगे, और जरूरतें पूरी होंगी, आप और रिलैक्स होंगे, और पावर बढ़ेगी, और आप रिलैक्स होंगे और प्रभु की हजूरी में बढ़ेंगे। हालेलुया। पर लोग क्या करें, अपना बल लगा रहे हैं, प्रभु की हजूरी में नहीं जाएंगे, बाकी सब काम जी चर्च में लोग बढ़ जाएं। मेरे पास आते हैं लोग, पास्टर जी prayer कर दो मसा आ जाए, चर्च में लोग बढ़ जाएं। दूसरी बात, मसा आ जाए, चर्च में लोग बढ़ जाएं, चर्च की टीम बढ़ जाए, चर्च के इंस्ट्रूमेंट बढ़ जाए, पर prayer में नहीं बढ़ेंगे। prayer में बढ़ो, ये सब चीजें आएंगी। इसका मतलब है ना तो बल से ना शक्ति से, जो कुछ होगा मेरी आत्मा के द्वारा होगा। हालेलुया। आप आत्मा में जाने में क्यों नहीं मेहनत करते? आप जॉब ढूंढने के लिए अलग-अलग जगहों पर घूम सकते हैं, पर क्या prayer में नहीं जा सकते? ना बल लगाओ ना शक्ति लगाओ, आत्मा पर भरोसा रखो, पवित्र आत्मा के साथ संगति पर भरोसा रख के जाओ तो सही, घुटने टेको तो सही, दो तीन दिन, हफ्ता, दस दिन, महीना, देखो वो कितने कितने बड़े बड़े काम दिखाएगा आपकी आंखों के सामने। हालेलुया। परख के देख, कहता है मैं कितना भला हूं, धन्य है जो मेरी संगति में आता है। परमेश्वर कहता है परख के तो देख, एक बार मुझे चखे तो देख मेरा स्वाद, मुझे परख के तो देख मैं कितना भला हूं, कितना मैं सामर्थी हूं, कितना शक्तिशाली हूं। पर धन्य है जो मेरी शरण में आता है, मेरी हजूरी में आता है, अपना बल नहीं लगाता है। लेकिन हे मनुष्य, अपनी समझ का सहारा मत ले, बल्कि संपूर्ण मन से यहोवा पर भरोसा रख, prayer में भरोसा रखे। आप कहते हैं मेरा पति जी नशे करना शुरू कर चुका है, मेरा बच्चा जी नशे करना शुरू कर चुका है, मेरा हस्बैंड मुझसे रोज लड़ता है, मेरे ऊपर जो संकट आ गया, मेरे ऊपर झूठा केस डल दिया, पड़ोसी ने जादू टूना कर दिया, चाचे ताए ने ये कर दिया मेरे जीवन में। क्या आपको भरोसा नहीं? क्या प्रभु के सामने घुटने टेकेंगे, पवित्रता में जिएंगे, वचनों पर चलेंगे, एक महीना आत्मिक फाइट करेंगे, प्रभु आपके पति को सब हालातों को चेंज कर सकता है। भरोसे के साथ prayer में स्टैंड ले, आत्मा की हजूरी का अभिषेक का लेवल ले, सब कुछ बदल जाएगा यीशु के सामर्थी नाम में। हालेलुया। बोलो अपने पड़ोसी को और अपने आप को, अगर आप अकेले बैठे, ना तो बल से ना तो शक्ति से, जो कुछ भी होगा उसकी आत्मा से होगा। हालेलुया।
तो क्यों ना पवित्र आत्मा को पाने के विषय में क्या आपकी चाहत बढ़ चुकी है पवित्र आत्मा के विषय में और जानने की? क्या आपकी हल ही Holy Spirit है? तो क्यों ना रोज Holy Spirit के बारे में हम बातें करें। आपने अब Holy Spirit के विषय में मनन करना, हर रोज अपनी लाइफ को Holy Spirit के साथ चलाना है। उठते ही बोलना है, गुड मॉर्निंग Holy Spirit, पवित्र आत्मा आपकी क्या मर्जी है आज मैं करूं। आपके पूरे दिन का टाइम टेबल पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा मैं अपने पूरे दिन का शेड्यूल बनाने जा रहा हूं, आप मेरी मदद करें। तो पवित्र आत्मा के साथ चलना है। पवित्र आत्मा यहां पर मैं जाऊं, यहां पर ना जाऊं, क्या आपकी मर्जी, मैं ये करूं, मैं ये ना करूं। पवित्र आत्मा से पूछ के और पवित्र आत्मा की संगति में जैसा मैं आपको सिखाता जा रहा हूं वैसा करते जाओ और आप देखेंगे हालातों को बदलता हुआ यीशु के नाम में। हालेलुया। कुछ मिरेकल आप प्रभु की दास की प्रेयर के द्वारा लेते हैं, याद रखो। कुछ मिरेकल आप अपने विश्वास के द्वारा, अपनी आत्मिक भरपूरी के द्वारा लेते हैं। एक समय मैंने चर्च को इतना वचन दिया, इतना वचन दिया, इतना वचन दिया, इतना सिखाया, चर्च के लोग आके कहने लगे मैंने प्रार्थना की, प्रभु ने मुझे चंगा किया। मैंने रोजे रख के प्रार्थना की, मेरा हस्बैंड बदल गया। मैंने आत्मा में बढ़कर जैसे प्रभु के दास ने सिखाया था वैसे मैंने प्रार्थना की, प्रभु ने हमें बच्चे की आशीष दे दी। सभी गवाहियां ऐसी आनी शुरू हो चुकी। कुछ मिरेकल है जो आप अपनी प्रेयर के द्वारा, अपनी आत्मिक उन्नति के द्वारा प्राप्त करते हैं परमेश्वर से। हालेलुया। और कुछ मिरेकल है जब परमेश्वर के दास के द्वारा, अनॉइंटिंग के द्वारा, लेहन के द्वारा, आत्मिक स्पर्श के द्वारा आप प्राप्त करते हैं। तो आपको ये हल जो आपके पास है, हो सकता है प्रभु के दास के लेहन के लिए आप उनके पास पहुंच नहीं पा रहे, पर आपके पास जो मौजूद है Holy Spirit, उसको तो परख के देखो, उसके करीब जाके तो देखो, वो आपके करीब है। आपको कोई दूर जाने की जरूरत नहीं है, बड़ी-बड़ी पहाड़ों पर नहीं जाने की जरूरत, वो आपके घर में केवल उसके साथ टाइम स्पेंड करें, वो आपके साथ होगा यीशु के नाम में। हालेलुया।